Dhyeya TV पर आप सुन रहे हैं न्यूज़ दिस आवर और हम बात करेंगे इंटरपोल की, जिसने रेड नोटिस जारी किया है। और रेड नोटिस जारी किया है South africa के गुप्ता ब्रदर्स के खिलाफ। एक बार फिर से इकोनॉमिक फ्यूगिटिव ऑफेंडर्स जो आर्थिक भगोड़े होते हैं, जैसे अभी आपने सुना होगा नीरव मोदी या विजय माल्या या और भी जितने भी थे, उसी सीरीज में ये एक नया नाम उभर कर सामने आया है। इन पर दक्षिण अफ्रीका की परिसंपत्तियों यानी असेट्स को नुकसान पहुंचाने और वहां भ्रष्टाचार करने के गंभीर आरोप हैं। दक्षिण अफ्रीका में घोटालों के आरोपों की जांच शुरू होने पर गुप्ता ब्रदर्स वहां से फरार हो गए थे और अब दक्षिण अफ्रीका के दिग्गज कारोबारियों में शुमार रहे ये गुप्ता बंधु अधिकृत तौर पर इन्हें वांछित भगोड़े घोषित कर दिया गया है। दक्षिण अफ्रीका में सरकारी संस्थाओं की तरफ से अपने खिलाफ ढाई करोड़ रैंड यानी करीब बारह दशमलव नौ सात करोड़ रुपए के एस्टिना डेयरी घोटाले की जांच शुरू होने के बाद गुप्ता ब्रदर्स यानी अतुल और राजेश गुप्ता परिवार समेत फरार हो गए थे और इन पर धोखाधड़ी और मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप है और इसके बाद रेड नोटिस जारी किया इंटरपोल ने। अब हम जानते हैं इंटरपोल के प्रमुख नोटिस के बारे में। रेड नोटिस, इसे लोकेशन का पता लगाने और वांटेड पर्सन को मुकदमा चलाने के लिए गिरफ्तार करने हेतु जारी किया जाता है। वहीं yellow notice गायब हुए व्यक्ति यानी मिसिंग पर्सन्स, खासकर अवयस्क जो माइनर है, उसको लोकेट करने के लिए जारी किया जाता है या ऐसे व्यक्तियों की पहचान में मदद के लिए जारी किया जाता है जो खुद को पहचानने में असमर्थ हों। इसके बाद है blue notice. blue notice किसी अपराध से संबंधित लोकेशन या गतिविधियों से जुड़े व्यक्ति की पहचान की अतिरिक्त सूचना इकट्ठा करने के लिए जारी किया जाता है। और Black notice किसी अज्ञात शव यानी अनआइडेंटिफाइड बॉडीज के बारे में जानकारी पाने के लिए जारी होता है। वहीं Green notice किसी व्यक्ति के आपराधिक गतिविधियों के बारे में वार्निंग देने के लिए जारी किया जाता है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति को लोक सुरक्षा यानी पब्लिक सेफ्टी के लिए खतरा माना जाता है। इसके अलावा ऑरेंज नोटिस है। ऑरेंज नोटिस इंटरपोल तब जारी करता है जब किसी व्यक्ति, वस्तु या प्रक्रिया से संभावित गंभीर लोक स्वास्थ्य का खतरा हो यानी पब्लिक हेल्थ के लिए बड़ा खतरा सामने हो, तब ये जारी किया जाता है। Purple notice अपराधियों द्वारा चोरी के मेथड्स, किसी वस्तु या उपकरण जो प्रयोग में वो ला रहे हों, उसकी जानकारी पाने के लिए जारी किया जाता है। और इसके अलावा 2016 में एक नई कैटेगरी बनाई इंटरपोल ने silver notice की। silver notice के तहत आपराधिक गतिविधियों से अर्जित संपत्ति या वस्तुओं को जब्त करने के लिए नोटिस जारी किया जाता है। अब बारी है आज के सवाल की। निम्नलिखित में से इंटरपोल के किस नोटिस को किसी व्यक्ति के आपराधिक गतिविधियों के बारे में वार्निंग देने के लिए जारी किया जाता है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति की गतिविधि को लोक सुरक्षा यानी पब्लिक सेफ्टी के लिए खतरा माना जाता है। आपके ऑप्शंस हैं A red notice, B purple notice, C orange notice या फिर डी Green notice. आप अपने उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।